नमस्कार साथियों, मैं आज आपके लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका भर्ती की विज्ञप्ति की डिटेल लेके आया हूँ। इस डिटेल में ये बताया, बता रहा हूँ मैं आपको कि इसका फॉर्म कैसे भरना है, कहाँ कहाँ कितने कितने पद हैं, पदों की डिटेल आपको कहाँ मिलेगी। ये भर्ती प्रत्येक जिले में जो उप निदेशक हैं, जो डीडी ऑफिस है, महिला बाल विकास विभाग है, वहाँ के माध्यम से निकाली गई है, पूरे Rajasthan के लिए निकाली गई है, जहाँ जहाँ पे इनके पद खाली है। इसमें दो प्रकार के पद हैं, एक कार्यकर्ता का पद है और एक सहायिका का पद है। दो प्रकार का पद है। ये वार्ड स्तर पर भर्ती होगी, प्रत्येक वार्ड में सहायिका, कार्यकर्ता और सहायिका का पद होगा। ये जरूरी नहीं है कि प्रत्येक वार्ड में हो, जहां पद खाली है वहीं होगी। ये जो डिटेल बता रहा हूं मैं, ये विशेष करके बीकानेर बीकानेर जिले की बता रहा हूं मैं आपको। ऐसे ऐसे डिटेल चाहिए आपको तो साइट पे जाओ, वहां पर आपको डिटेल वहां डाउनलोड कर लो, डिटेल मिल जाएगी। लेकिन इसके लिए अगर बीकानेर की चाहिए तो बीकानेर की मेरे जो चैनल है, गुरु इसका यूट्यूब चैनल है, वहाँ पे मिल जाएगी आपको। डिस्क्रिप्शन में जाओगे ना तो वहाँ उसके नीचे मिल जाएगी आपको। तो ये जो है ये परियोजना स्तर पर, जैसे बीकानेर शहर के लिए, बीकानेर शहर के लिए है ये पद, फिर ये डूंगरगढ़ के लिए है, ये परियोजना कोलायत के लिए है ये पद, इसी प्रकार ये सारे कोलायत के लिए हैं, ये लूणकरणसर के लिए हैं पद, ये नोखा के लिए है, फिर पांचों के लिए है, ये खाजूवाला के लिए और ये बीकानेर ग्रामीण के लिए। तो यानी बीकानेर शहर के लिए, बीकानेर ग्रामीण के लिए, नोखा के लिए, कोलायत के लिए, पांचों के लिए, खाजूवाला के लिए, लूणकरणसर के लिए, डूंगरगढ़ के लिए और बीकानेर ग्रामीण के लिए। बीकानेर ग्रामीण का मतलब बीकानेर जो शहर है, बीकानेर वाला जो शहरी क्षेत्र है, शहरी क्षेत्र के जो अटैच गांव है वो ग्राम बीकानेर ग्रामीण के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो ये अब अब इसकी देखो, अब बड़ी ये तो ठीक है, ये तो डिटेल दे रखी है पदों का कहाँ कहाँ कौन कौन से वार्ड में पद खाली है। अब देखना क्या है मुख्य रूप से, मुख्य रूप से ये देखना है कि इसकी योग्यता वगैरह, शर्तें वगैरह क्या है, कैसे फॉर्म भरा जाएगा और कैसे नंबर मिलेंगे, कौन कौन कैसे कैसे सिलेक्शन कैसे होगा, चयन कैसे होगा। तो शर्तें हैं, शर्तों में देखो पहली शर्त क्या है कि जो महिला फॉर्म भर रही है वो फॉर्म वो उसी वार्ड से भर सकती है जिस वार्ड का वो निवासी है। यानी कोई महिला है जो पाँच नंबर में निवास करती है और मान लो पाँच नंबर वार्ड में पद खाली नहीं है और छः नंबर वार्ड में पद खाली है, अगर तो तो वो पाँच नंबर वाली महिला है वो छः नंबर में फॉर्म नहीं भर सकती। क्यों? क्योंकि पद उस फॉर्म भरने के लिए, उसका चयन होने के लिए उस वार्ड का निवासी होना जरूरी है। तो एक बात, लेकिन <coughs> कुछ कैटेगरी जैसे विधवा है, तलाकशुदा है और प्रत्येक महिलाएँ हैं, उनको क्या करना है, वो क्या करेगी, वो दोनों के लिए पात्र होगी। दोनों मतलब वो पीहर पक्ष से भी फॉर्म भर सकती है, पीहर वाले वार्ड से भी फॉर्म भर सकती है और ससुराल वाले वार्ड से भी फॉर्म भर सकती है, उनको ये छूट दी गई है। एक शर्त। दूसरी शर्त यह है कि आंगनवाड़ी सहायिका और कार्यकर्ता के लिए न्यूनतम योग्यता है वो बारहवीं पास रखी गई है। कितनी रखी गई है? बारहवीं पास रखी गई है। फिर इसमें विवाहिता और अविवाहित दोनों ही आवेदन कर सकती है, ये थोड़ा चेंज किया गया है। पहले क्या था, पहले केवल विवाहिता ही फॉर्म भर सकती थी, लेकिन इस बार अविवाहिताओं को भी परमिशन दी गई है कि वो भी इसके लिए पात्र होगी। फिर आयु कितनी होगी, तो आयु की तीन कैटेगरी बता रखी है। सामान्य रूप से अठारह से पैंतीस वर्ष की उम्र तक फॉर्म भर सकते हैं, जो जनरल है वो, जनरल और ओबीसी है वो, ठीक है। अब इसके अलावा जो दूसरे हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, विधवा, तलाकशुदा, विशेष योग्य जन और विशेष योग्य जन में कौन कौन से हैं, जो प्रमस्तिष्क घात हैं, कुष्ठ रोग से पीड़ित हैं जो ठीक हो गया है, बौनापन है, तेजाब आक्रमण से पीड़ित हैं या पेशीय दुष्पोषण से ग्रसित हैं, तो वो उनके लिए अधिकतम चालीस वर्ष है, चालीस वर्ष है। और तीसरी कैटेगरी वो है जो आंगनवाड़ी में पहले से ही किसी मानदेय पद पर या साथिन के पद पर काम कर रही है, पहले से ही किसी न किसी पद पर वो मानदेय के आधार पर काम कर रही है, तो उनके, उन पर ये जो सीमा है, वो जो उम्र की सीमा है वो उन पर नहीं लगेगी, ये ध्यान रखना। तो निवासी होना जरूरी है, बारहवीं पास होना जरूरी है, महिला दोनों फॉर्म भर सकती है, विवाहित और अविवाहित, उम्र अठारह से पैंतीस, फिर चालीस, और उसके बाद वो दूसरों में जो मानदेय पर काम करने वाली महिलाएं वो उनके लिए कोई लिमिट नहीं है। फिर जो आवेदनकर्ता को एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, ये घोषणा पत्र करना पड़ेगा कि हमारे घर में जो शौचालय है वो संचालित शौचालय है, हम उसको शौचालय का यूज करते हैं, यानी स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत का है ये शर्त। फिर अब अगर कोई विधवा है, विधवा ने फॉर्म भरा है तो उसको ये प्रमाण कर, प्रमाणित करना पड़ेगा, यानी उसको ये प्रमाण पत्र देना पड़ेगा कि उसने पुनर्विवाह नहीं किया है। पुनर्विवाह नहीं करने की घोषणा का अंकन करना आवश्यक है। तलाकशुदा जो होगी वो उसके तलाक की डिक्री या आदेश लगाएगी और साथ साथ में आवेदन में यह भी वो घोषणा करेगी कि उसने पुनर्विवाह नहीं किया है, क्योंकि पुनर्विवाह आप अगर तलाकशुदा का आरक्षण लेना चाहते हो तो आप एकल ही होना जरूरी है। आप अगर दोबारा विवाह कर लिया तो वो आप तलाकशुदा में नहीं आओगे।
अब इसमें क्या होगा, विभिन्न पदों के लिए विभागीय परिपत्र ये जो क्रमांक दे रखा है और ये आदेश पत्र तिथि दे रखी है, मूल्यांकन एक मापदंड निर्धारित किया गया है कि कैसे इनका चयन होगा। परियोजना कार्यालय अथवा विभागीय वेबसाइट पर देखा जा सकता है। संलग्न दस्तावेजों के आधार पर विभागीय परिपत्र के अनुसार अंक निर्धारित कर वरीयता सूची में चयन किया जाएगा। यानी चयन कैसे होगा, तो चयन के लिए क्या होगा, ऐसे ही कर देंगे क्या कि अब बीए के नंबर काउंट करेंगे, एमए के नंबर काउंट करेंगे, किसके नंबर काउंट करेंगे। तो उन्होंने प्रत्येक डिग्री के लिए, उन्होंने एक मैं लिस्ट बताऊंगा, प्रत्येक डिग्री प्रत्येक क्वालिफिकेशन के लिए उन्होंने अंक निर्धारित कर दिए हैं और वो अंकों के आधार पर इनका सिलेक्शन होगा। और जो ओबीसी का जो सर्टिफिकेट होगा, जो अन्य पिछड़ा वर्ग में है और नॉन क्रीमी लेयर में आ रहे हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के नॉन क्रीमी लेयर में आए हैं, तो वो उनको एक शपथ पत्र के आधार पर मान्यता दी जाएगी और उनको तीन वर्ष की, उनका जो सर्टिफिकेट होगा वो तीन वर्ष तक से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए, ओबीसी का जो सर्टिफिकेट है। और जो आर्थिक कमजोर वर्ग है, है, उनके प्रमाण पत्र को भी तीन वर्ष से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए। आर्थिक रूप से जो कमजोर है वो इकोनॉमी, इकोनॉमिक जो वीकर क्लास है, ईडब्ल्यूएस वाले हैं, उनके लिए। अब ये जो आरक्षण है इसमें अनुसूचित जाति, जनजाति, अनुसूचित जाति, जनजाति या जो तलाकशुदा हैं या विशेष योग्य जन हैं, है ना, अन्य पिछड़ा वर्ग हैं, आर्थिक रूप से विशेष पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग नहीं, विशेष पिछड़ा वर्ग और आर्थिक पिछड़ा वर्ग हैं अभ्यर्थियों को, अभ्यर्थी जो दूसरे राज्य के हैं, जैसे कोई मान लो मध्य प्रदेश का है और Rajasthan में झालावाड़ में जो वो रहता है, उसने सोचा कि क्यों ना झालावाड़ से मैं फॉर्म भर दूं, तो फॉर्म भर दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो सामान्य माना जाएगा, उसको अन्य कैटेगरी में, जिस कैटेगरी की है उस कैटेगरी में नहीं माना जाएगा। अब आवेदन पत्र के साथ क्या क्या लगाना है, अंक तालिका का प्रमाण पत्र, योग्यता की अधिकतम आपका दसवीं से लेकर के अधिकतम जितने भी योग्यता है वो सारे लगा हुआ। सेकेंडरी का प्रमाण पत्र लगाना, अंक तालिका लगानी है। BEd, NTT, DPSC, BSTC, DElEd diploma यदि लागू हो तो वो लगाना, ये लगाने हैं आपको। मतदाता पहचान पत्र, आधार कार्ड, राशन कार्ड, जन आधार कार्ड और मूल निवास का प्रमाण पत्र, ये लगाने हैं। इसमें से ऑब्लिक करके हैं वो इनको चुनो, आपको इसको लगाने हैं ताकि आपका वहां का निवासी होने का पता चलेगा कि आप वहां के निवासी हैं। अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, विशेष पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से पिछड़ा, अल्पसंख्यक वर्ग, दिव्यांगजन होने का प्रमाण पत्र, ये अगर आप ओबीसी से हैं तो उसका सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, दिव्यांगजन है तो उसका सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, शिशु पालन गृह सहायिका, आशा सहयोगिनी, साथिन के रूप में एक वर्ष का कार्य अनुभव प्रमाण पत्र लागू हो तो वो लगाना है। एक वर्ष तक का कार्य अनुभव का सर्टिफिकेट आप लगा सकते हैं।
यदि लागू हो तो तो उसको इसके अलावा क्या देखो अगर आप एएनएम है, जीएनएम है, आयुर्वेद नर्सिंग में प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र आपके पास है तो आप लगा सकते हो। आरकेसीएल, पीजीडीसीए, ओ लेवल और टेली का प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र आपने ले रखा है तो वो आप लगाओ वहां पर। विधवा तलाकशुदा का प्रमाण पत्र लगाना है और सारे दस्तावेज स्वप्रमाणित प्रतिलिपि में लगाना है। इसमें लगाना है, स्व प्रमाणित प्रतिलिपि में लगाना है। अब जिन जिन आंगनवाड़ी केंद्रों में कवरेज क्षेत्र में जनसंख्या 50% से अधिक किसी एक कैटेगरी की है, मान लो एक ऐसा वार्ड है जिसमें अनुसूचित जाति के प्रतिशत है वो ज्यादा है, ये जो शर्तें बता रहा हूँ ये पूरे Rajasthan में सामान्य रूप से लागू है। पचास प्रतिशत से अधिक है वो मान लो एसटी है, तो वहां पर जो महिला का चयन होगा वो एसटी से ही होगा। अगर कोई एससी है तो वो एससी से ही होगा। अगर माइनॉरिटी से है, माइनॉरिटी की जनसंख्या ज्यादा है तो वो माइनॉरिटी से ही चयन किया जाएगा। अब वहां का जनसंख्या का आधार क्या माना जाएगा, जनसंख्या का आधार क्या होगा कि हम कि किसी वार्ड में 50% से अधिक हैं वो अनुसूचित जाति की जनसंख्या है, तो कैसे पता करेंगे वो? तो वो जो आंगनवाड़ी केंद्र है वहां का एक रजिस्टर है, आंगनवाड़ी का जो सर्वे रजिस्टर है, उस सर्वे रजिस्टर में जो जनसंख्या का दे रखा है वो मान्य होगा, न कि मतदाता सूची से माना जाएगा, न कोई जनगणना के दूसरे आंकड़े माने जाएंगे। तो आपको क्या करना है, आंगनवाड़ी का जो सर्वे रजिस्टर के आधार पर ही उसका कवरेज उसको माना जाएगा कि जनसंख्या कौन सी है। <coughs> अब ये जो फॉर्म है वो निःशुल्क है, ऑफलाइन भरना है। फॉर्म है जो आ, मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, <coughs> वहां से <coughs> प्रिंट निकालो और उसको फॉर्म को भरो। भरने के साथ जितने भी कागज हैं आपके पास वो सारे लगाने, क्योंकि प्रत्येक के नंबर फिक्स हैं, प्रत्येक के नंबर <coughs> फिक्स हैं, जो मैं बताऊंगा कि किस किस क्वालिफिकेशन के कितने क्या कौन कौन से कितने कितने नंबर फिक्स हैं। अब फॉर्म 9 मार्च से शुरू हो गए हैं, सुबह साढ़े दस बजे से आपको फॉर्म मिलना शुरू हो गया है और नौ मार्च से और 9 अप्रैल 2024, 9 अप्रैल को शाम को 5 बजे तक आप उसमें जमा करा सकते हो। और जमा कर, कहाँ करवाना है, cdpo office में जमा करवाना, bal vikas priyojna adhikari का जो ऑफिस है उसमें आपको जमा करवाना है, न कि ये नीचे वाले में यहाँ पे जमा करवाना है। क्या लिखा है यहाँ देखो, अधो हस्ताक्षरकर्ता के कार्यालय में भेजे जाने वाले आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। क्या कह रहा है? अधो हस्ताक्षरकर्ता, ये नीचे कि नीचे जिसका का हस्ताक्षर हो रखा है, अगर आपने इस कार्यालय में फॉर्म भेज दिया तो आपको आपका फॉर्म स्वीकार नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब है जहां पर प्रत्येक परियोजना स्तर पर जो डिटेल दे रखी है, पदों का वर्गीकरण दे रखा है ना, आपने पढ़ा था ना शुरू शुरू में, तो वहां पर हेडिंग के साथ ही ऑफिस का नाम दे रखा है, cdpo office का नाम दे रखा है कि उसका एड्रेस क्या है, वहां जमा करवाना है आपको। समझ गए? तो ये ध्यान रखना, ऑफलाइन जमा करवाना है आपको। <coughs> अगर आपने फॉर्म जमा करवा दिया और पता चला कि अल्ले मैंने तो एनटीटी कर रखी है, एनटीटी का तो फॉर्म मैंने वो मार्कशीट लगाई नहीं, सर्टिफिकेट लगाई नहीं, कोई चिंता नहीं है आपको। लास्ट डेट से पहले पहले आप वहां जाकर उसको जमा करवा सकते हो, लास्ट डेट से पहले, लास्ट डेट के बाद जमा नहीं होगा। तो ये cdpo office में जमा करवाना है, ठीक है। इसके अलावा आपको इसमें महिलाएं और सॉरी महिलाएं दोनों भर सकती है, विवाहिता और अविवाहित दोनों महिलाएं इसमें भर सकती है। और जब फॉर्म जमा करवाने जाओ आप ऑफिस में, cdpo office में, तो जमा करवाने के बाद आपको आप दस्तावेजों की दस्तावेजों में दस्तावेजों में एक ध्यान रखना, आप जब फॉर्म भरो ना, फॉर्म भरो ना तो जैसे पहले सबसे ऊपर तो लग गया आपका फॉर्म जो आपने हाथ से भरा है, फिर आप फिर दसवीं की मार्कशीट, फिर बारहवीं की मार्कशीट, फिर आपने आर की सील कर रखा है तो आर की सील की मार्कशीट, दसवीं की बात कर रखा है जो भी है, फिर ग्रेजुएशन की मार्कशीट, फिर एमए की मार्कशीट, बीएड कर रखा है तो बीएड की मार्कशीट, एनटीटी जो भी मार्कशीट है वो क्रम से आपको सजानी है। जिस जो क्रम क्रम कौन सा होगा, कोशिश ये करना, कोशिश ये करना कि इसमें जिस जिस क्रम से सर्टिफिकेट का दे रखा है ना, ये आवेदन पत्र के साथ क्रमांक एक पर क्या करना है, दो पर तीन, इसी क्रम से सजाना और ऊपर क्रमांक नंबर डाल देना, ऊपर क्रमांक नंबर डाल देना, फॉर्म को छोड़ देना। फॉर्म के बाद में जो पहला जो मार्क्स जो सर्टिफिकेट लगाया, जैसे दसवीं का लगाया तो दसवीं के ऊपर क्रमांक संख्या एक डाल देना, एक डाल देना। तो उससे क्या होगा कि आपका कोई फॉर्म है वो मिस नहीं होगा। जो क्रमांक संख्या में अगर मिस हुआ तो बीच में वो अंक गायब हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो, यहाँ क्या लिखा है, सभी आवेदक आवेदन पत्र की रसीद प्राप्त अवश्य करें और क्या करना है, समस्त संलग्न दस्तावेजों की पृष्ठ संख्या अंकित करवा करके, ये अंकित करवा कर वहां ऑफिस में जाओ ना तो वो पृष्ठ संख्या अंकित करेंगे, पृष्ठ संख्या एक दो तीन चार पांच, ये जरूर कर लेना ताकि आपका कोई दस्तावेज है वो मिस ना हो। यानी कोई आपका मतलब वहां पे अगर कोई गड़बड़ी करना चाहता है कोई व्यक्ति तो वो गड़बड़ी नहीं होगी, क्योंकि वो दस्तावेज वरना इसमें से पता चला कि आपने पीजी कर रखा है, बीएड कर रखा है और पता चला कि बीएड और पीएचडी की दोनों की मार्कशीट है वहां से उन्होंने वहां से गायब हो गई या कहीं इधर उधर मिस हो गई, तो ये थोड़ा ध्यान रखना।
ठीक है, तो ये और ये सारी डिटेल, फॉर्म वगैरह की डिटेल है वो आपको मेरे इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इसकी, इसका चयन कैसे होगा वो मैं अगली, अगले वीडियो में बताऊंगा कि इसका चयन कैसे होगा, किस किस क्वालिफिकेशन के, किस किस योग्यता के कितने कितने नंबर मिलेंगे आपको, उसके आधार पर आपको पता चल जाएगा कि आपका चयन होगा या नहीं होगा, पहले से ही पता चल जाएगा। समझ गए? तो ये समझ गए होंगे। फिर भी समझ में नहीं आए तो आप चैनल पर अपनी समस्या बता सकते हो, मैं उसका जवाब दे दूंगा।